नमस्कार दोस्तों, sikho with swaraj channel में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे सेरेमिक सेगमेंट की एक छोटी सी कंपनी के बारे में। आज हम इस वीडियो में एक छोटी कंपनी के बारे में क्यों चर्चा कर रहे हैं वो इस वीडियो में आगे चलकर आपको पता चलेगा। तो ये कौन सी कंपनी है और इसके बारे में क्या क्या भविष्य की कंपनी की योजनाएं हैं, कंपनी का भी कहाँ कहाँ प्लांट ऑपरेशनल है, वो सारा आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन हिट कर ले, ताकि जब भी हम ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आते हैं तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं उस कंपनी के बारे में। तो दोस्तों कंपनी का नाम है Asian Granito India Limited, जिसे ए जी एल टाइल्स के नाम से हम जानते हैं। और कंपनी के बारे में हम बात करें तो देखिए ये इस कंपनी का स्थापना दो हज़ार में हुई थी और दो हज़ार के बाद से कंपनी ने लीडिंग सेरेमिक कंपनी के रूप में अपनी एक पहचान बनाई है। और सिर्फ इंडिया में नहीं, ग्लोबल मार्केट में इन्होंने अपनी बेहतरीन क्वालिटी वाले astral ceramic tile, engineered marble और क्वार्ट्ज की वाइड वैरायटी के मैन्युफैक्चरर के रूप में एक अच्छी अपनी पहचान बनाई है इस कंपनी ने। कंपनी का काफ़ी डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट है और बेसिकली ये तीन सेगमेंट में अपने प्रोडक्ट सारे बनाते हैं। एक टाइल का बिजनेस है कंपनी का, दूसरा है मार्बल और क्वार्ट्ज का, और तीसरा बाथवेयर से रिलेटेड ये प्रोडक्ट बनाते हैं, जिसमें सैनिटरी वेयर और फॉक्स भी हैं आते हैं। तो ये इसी तीनों बिजनेस के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो देखिए सबसे पहले ये जो टाइल का बिजनेस है, कंपनी को सतहत्तर परसेंट रेवेन्यू इस टाइल बिजनेस से आता है। कंपनी का हम मैन्युफैक्चरिंग प्लांट की बात करें तो देखिए गुजरात में ये अहमदाबाद में कंपनी का हेड ऑफिस है और जो कंपनी के प्लांट्स हैं वो इधर हिम्मतनगर, ढोलका, मोरबी और मेहसाणा में है। तो ये पांच जगह में ही ये कंपनी के ये सारे नौ के नौ प्लांट स्थित हैं। तो जो नौ ये प्लांट है, इसमें जो टाइल्स का जो प्रोडक्शन होता है उसका टोटल जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो तीस million square metre per annum है। और जो कंपनी टाइल्स बनाती है वो चार प्रकार के टाइल्स बनाती है। एक सिरेमिक टाइल्स है, दूसरा पॉलिश्ड वेट्रीफाइड टाइल्स है, तीसरा ग्लेज्ड वेट्रीफाइड टाइल्स है और चौथा डबल चार्ज टाइल्स है। तो ये चार प्रकार के टाइल्स इनके प्लांट में तैयार किए जाते हैं। और हम दूसरी बात करें तो देखिए ये मार्बल और क्वार्ट्ज का बिजनेस करते हैं, जिससे कंपनी को चौदह परसेंट रेवेन्यू आता है। और जो ऑर्गेनाइज्ड क्वार्ट्ज का मार्केट है चाहे वो मार्बल का हो या क्वार्ट्ज का। इसका जो ऑर्गेनाइज्ड मार्केट है उसका छत्तीस परसेंट हिस्सा सिर्फ ए जी एल कंपनी के पास है। गुजरात के दलपुर में जो प्लांट है, ये दलपुर वाला प्लांट, इसी प्लांट में मार्बल और क्वार्ट्ज से रिलेटेड प्रोडक्ट का इनका उत्पादन होता है। और प्रोडक्शन कैपेसिटी की बात करें तो one point two five million square metre per annum है। कंपनी का जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है उसका भी केवल छिहत्तर परसेंट का ही यूटिलाइजेशन अभी कंपनी कर पा रही है। और हम कंपनी के अब जो तीसरा सेगमेंट है वो बाथरूम से बाथवेयर से रिलेटेड प्रोडक्ट बनाती है। तो कंपनी ने इस सेगमेंट में दो हज़ार उन्नीस में प्रवेश किया था। दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में कंपनी ने इस सेगमेंट में अपने तीस से ज्यादा प्रोडक्ट लेके आए थे और इस सेगमेंट की शुरुआत की थी, जिसमें नल नल हो गया, शावर हो गया, बाथवेयर एसेसरीज, जो कंप्लीट बाथवेयर एसेसरीज है वो सारा लेके आए थे। इसके साथ ही ये सी पी फिटिंग के रेंज को भी इन्होंने लॉन्च किया था, जो कि कंप्लीट बाथरूम सॉल्यूशन देना इनका लक्ष्य रखा गया था। फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस चौबीस में कंपनी अपने नल और सैनिटरी वेयर के पचास से भी अधिक प्रोडक्ट को लॉन्च करने की योजना पर काम कर रही है। इसके लिए ये अपने पचास से अधिक डिस्ट्रीब्यूटर और पाँच सौ से अधिक डीलर्स का एक स्टैंड अलोन नेटवर्क तैयार करने की योजना पे काम कर रही है, जो कि सिर्फ इनके बाथवेयर में सैनिटरी वेयर और ये जो नल नल वगैरह हैं, इन सब का जो सेल करेंगे एक एक्सक्लूसिव स्टोर्स के माध्यम से, तो उसके लिए एक स्टैंड अलोन नेटवर्क बनाने की योजना पे काम कर रहे हैं, जो कि तेईस चौबीस में कंप्लीट हो जाएगा। कंपनी के अब हम मार्केट शेयर की बात करें तो कंपनी का जो टोटल सेरेमिक वर्ल्ड का मार्केट है इसका ग्यारह परसेंट ए जी एल कंपनी के पास है। कंपनी के हम डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की हम बात करें तो देख सकते हैं कंपनी का जो टच पॉइंट्स है पूरे इंडिया में साढ़े छह हजार से भी ज्यादा है और साढ़े छह हजार टच पॉइंट्स के साथ ये दो हजार सात सौ से भी ज्यादा डिस्ट्रीब्यूटर, डीलर और सब डीलर्स कंपनी के इंडिया भर में है। और एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी की बात करें तो लगभग तीन सौ है। कंपनी का जो अपना ऑन डिस्प्ले सेंटर्स हैं वो बारह से भी ज्यादा पूरे इंडिया भर में है। और कंपनी की जो प्रेजेंस की बात करें तो पूरे इंडिया में है। स्टेट और यूटीज मिला के पैंतीस से ज्यादा जगहों पर इनकी कंपनी की प्रेजेंस है और ये अपने प्रोडक्ट का सौ से भी ज्यादा देशों में निर्यात करते हैं।
अगर हम निर्यात की बात करें तो देख सकते हैं कि ये जो निर्यात करते हैं वो इंडिया के बाद सबसे ज्यादा चाइना को करते हैं। बाईस पॉइंट पाँच परसेंट एक्सपोर्ट चाइना को होता है, यानी इंडिया में जो इनकी खपत है पंद्रह परसेंट, उससे भी ज्यादा ये चाइना को एक्सपोर्ट करते हैं। उसके बाद स्पेन को भी करते हैं पंद्रह परसेंट, फिर इटली है, ईरान है, तुर्की है, ब्राजील है, पोलैंड है, इजिप्ट है, यू ए ई है, ऐसे सौ से भी ज्यादा देशों को ये अपने प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करते हैं। कंपनी अपने एक्सपोर्ट को करने के लिए, एक्सपोर्ट का जो इनका प्लान है उसको करने के लिए इन्होंने मोरबी में एक पंद्रह हजार स्क्वायर फीट से भी बड़ा एक प्लांट एस्टेब्लिश किया है, जिसमें इनके जो तीन प्लांट एक साथ चलते हैं और तीनों प्लांट में जो इनके जो कहते हैं कि जो लग्जरी प्रोडक्ट है वो तैयार होते हैं। लग्जरी प्रोडक्ट में इनके सारे, चाहे वो टाइल्स का बात करें या मार्बल्स का बात करें या बाथवेयर से रिलेटेड बात करें, तो ये इसमें वो प्रोडक्ट तैयार होते हैं जो स्पेशली एक्सपोर्ट किए जाते हैं। तो लग्जरी प्रोडक्ट ही जनरली कंपनी अपना एक्सपोर्ट करती है, जो इनका बेस्ट क्वालिटी होता है उसको एक्सपोर्ट करते हैं और उसी पे ये काम कर रहे हैं। कंपनी के हम फाइनेंशियल्स की बात करें तो देखिए कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो सात सौ इकतालीस करोड़ का है केवल, और कंपनी का जो करंट शेयर प्राइस है वो फिफ्टी एट रुपीज फोर्टी पैसे का है। कंपनी के शेयर प्राइस की हम बात करें तो बावन वीक का हाई एक सौ बत्तीस रुपये का और लो अड़तीस रुपये अस्सी पैसे का है। फेस वैल्यू की हम बात करें तो दस रुपये का है। ये दस रुपये हमें गलत देखने को मिल रहा है, कंपनी का फेस वैल्यू दो रुपये का होना चाहिए, जो कि हम आगे चल के वीडियो में आपको क्लियर कर देंगे। कंपनी के हम सेल्स की हम बात करें तो देखिए दो हज़ार सात में कंपनी का सेल्स केवल एक सौ उनहत्तर करोड़ का था, जो अभी बढ़कर पंद्रह सौ चौसठ करोड़ रुपए तक पहुंच गया। नेट प्रॉफिट की बात करें तो दो हज़ार सात में कंपनी का तेईस करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट था, जो कि घटता बढ़ता रहा और ये दो हज़ार उन्नीस तक कंपनी का घटता बढ़ता रहा। उसके बाद दो हज़ार उन्नीस के बाद कंपनी ने लगातार जो है ग्रोथ जो है बढ़ता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। और प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट भी देखिए दो हज़ार उन्नीस में तेईस करोड़, बीस में छियालीस करोड़, इक्कीस में अंठावन करोड़, बाईस में बानवे करोड़। तो कहने का मतलब कंपनी का जो मेक ओवर है वो दो हज़ार उन्नीस में हो गया और उसके बाद से लगातार इनका प्रॉफिट बढ़ता जा रहा है, इनका जो सेल्स है वो भी एकदम से कंटिन्यूअसली हमें बढ़ता हुआ ही देखने को मिल रहा है। कंपनी के हम इन्वेस्टर्स की बात करें तो देखिए प्रमोटर्स के पास उनतीस परसेंट की हिस्सेदारी है और ये हिस्सेदारी कंपनी का जो दो हज़ार इक्कीस में हिस्सेदारी था सैंतीस परसेंट, उससे एकदम से कम इन्होंने किया था जून दो हज़ार इक्कीस में। और उस समय के बाद से कंपनी धीरे धीरे हर क्वार्टर दर क्वार्टर अपनी थोड़ी थोड़ी हिस्सेदारी इस कंपनी में बढ़ाते जा रही है, आप स्पष्ट देख सकते हैं। और उसी समय से एफ I I ने भी इस कंपनी में अपनी हिस्सेदारी बढ़ानी शुरू की है। देख सकते हैं जून दो हज़ार इक्कीस से बिल्कुल कुछ नहीं था, उसके बाद point sixteen percent, point thirty six percent, point fifty six percent, point eighty nine percent. तो ये हमें एफ I I और प्रमोटर्स इस कंपनी में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं जून इक्कीस से। और इन दोनों के उलट डी I S और पब्लिक अपनी हिस्सेदारी इस कंपनी में घटाते जा रहे हैं। तो एक मिक्स जैसा हमें शेयर होल्डिंग पैटर्न यहाँ देखने को मिल रहा है। कंपनी के हम बैलेंस शीट की बात करें तो देखिए कंपनी के का जो रिजर्व एंड सरप्लस है वो तीन सौ सैंतालीस करोड़ रुपए का दो हज़ार अठारह में था और ये दो हज़ार उन्नीस में बढ़कर साढ़े तीन सौ करोड़, बीस में बढ़कर तीन सौ सतहत्तर करोड़, इक्कीस में चार सौ इक्यानवे करोड़ और बाईस में सात सौ अस्सी करोड़ हो गया। तो रिजर्व हमें हर साल बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स की बात करें तो कंपनी के ऊपर दो हज़ार अठारह में जहां लगभग बीस करोड़ रुपए का कर्ज था वो अभी घटकर केवल नवासी लाख रुपए पे आ गया है। तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स हमें काफी काफी कम होते हुए देखने को मिल रहा है। और शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स की बात करें तो ये भी हमें केवल साढ़े चार करोड़ ही देखने को मिल रहा है, जो कि दो हज़ार अठारह में एक सौ इकतीस करोड़ रुपए तक था। तो हमें ये बोरोइंग्स के मामले में भी कंपनी में सुधार होता हुआ देखने को मिल रहा है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की हम बात करें तो कंपनी के पास लगभग बाईस करोड़ रुपए का कैश पड़ा हुआ है, जो कि अपने दैनिक जरूरतों को पूरा करने के लिए कंपनी इस्तेमाल करती है। डिविडेंड की बात करें तो पिछले कई सालों से कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को एक छोटा सा अमाउंट डिविडेंड के रूप में बांट रही है, लेकिन बांट जरूर रही है। हर साल आप देख सकते हैं कभी सत्तर पैसे, कभी पचास पैसे, कभी साठ पैसे, ऐसे करके कंपनी हर साल अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड भी दे रही है। स्टॉक स्प्लिट की बात करें तो देखिए दो हज़ार बीस में कंपनी ने दस रुपए के फेस वैल्यू को दो रुपए के फेस वैल्यू पे लाया था। तेईस दस दो हज़ार बीस की बात है। और यहाँ पे आप जो आ, हम देखने को मिल रहा था फेस वैल्यू दस रुपए का, ये दस रुपया नहीं है, ये दो रुपया है, जो कि आपको यहाँ पे क्लियर हो चुका है। कंपनी के स्प्लिट की बोनस की हम बात करें तो कंपनी ने कोई बोनस अपने शेयर होल्डर्स को नहीं दिया है। टेक्निकल चार्ट पे कंपनी के हम शेयर प्राइस की बात करें तो देखिए कंपनी ने जो अड़तीस रुपये अस्सी पैसे का लो लगाया था। उसके बाद कंपनी में यहाँ से एक छोटा सा रनअप देखने को मिला और कंपनी अड़तीस रुपये से सत्तर रुपये तक हमें एकदम से जाते हुए देखने को मिला और उसके बाद कंपनी अभी थोड़ा सा करेक्शन ले रही है। तो यहाँ पर अभी हम इनके लंबे समय का चार्ट जब देखते हैं तो ये देखिए दो हज़ार अठारह में कंपनी ने पाँच सौ रुपये का जो आंकड़ा था हाई उसको भी तोड़ दिया था और पाँच सौ रुपये से कंपनी पिछले चार वर्षों में लगभग बानवे परसेंट गिर चुकी है और अभी कंपनी अट्ठावन रुपया के शेयर प्राइस पे है, जो कि अभी भी अपने हाई से लगभग अट्ठासी परसेंट डाउन है। जो कंपनी का शेयर प्राइस अट्ठासी परसेंट टूट जाए तो उस कंपनी में क्या बचेगा। कंपनी का आपने सेल्स देखा, कंपनी का प्रॉफिट देखा जो कि दो हज़ार उन्नीस से बिल्कुल सुधार हो गया है, लेकिन कंपनी का शेयर प्राइस अभी चढ़ना शुरू नहीं हुआ है। जिस दिन कंपनी का शेयर प्राइस चढ़ना शुरू होगा उस दिन से आप इसके प्राइस में बड़ी तेजी से चेंज होता हुआ आपको देखने को मिलेगा। ये कंपनी देखिए अभी इसमें क्या करना है आपको कि अभी शॉर्ट टर्म में कंपनी का शेयर प्राइस डाउन हो रहा है और इसका जो मजबूत सपोर्ट है वो अड़तीस रुपये अस्सी पैसे का है। अगर ये कंपनी इस अड़तीस रुपये अस्सी पैसे के लेवल को तोड़ देती है तो आप एकदम से अड़तीस रुपए के प्राइस पर एग्जिट कर जाइए कंपनी में, क्योंकि यहाँ से आपको एक फिर लंबी गिरावट देखने को मिलेगी। लेकिन अड़तीस रुपये अस्सी पैसे का जो इनका सपोर्ट है, मजबूत सपोर्ट, उसको नहीं तोड़ती है तो आप इस कंपनी में बने रह सकते हैं यदि आपने खरीद रखा है तो, और नहीं खरीद रखा है तो पचास रुपए के रेट तक यदि आपको इस कंपनी के शेयर मिलते हैं तो आप आंख बंद करके उठा लीजिए। तीन से चार सालों में ये कंपनी के शेयर कहीं भी हमको नहीं तो अपने हाई को भी टच करते हैं तो हमें एक मैसिव रिटर्न देखने को मिलेगा। तो आप इस कंपनी के शेयर प्राइस पे ईगल आई बना के रखिए और पचास रुपए के रेंज में जैसे आता है तो आप खरीदने की कोशिश कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें। आपका लाइक हमारा मोटिवेशन बढ़ा देता है ऐसे वीडियो बनाने के लिए। साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।